बसंत पंचमी का दिन खास महत्व है। हर साल बसंत पंचमी का पर्व माघ के शुक्ला पक्ष पंचमी को मनाया जाता है। बसंत पंचमी का दिन ज्ञान देवी का माँ सरस्वती का पूजा किया जाता है। नमस्कार दोस्तों, mahabigha चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं धर्मेंद्र शिक्षा वृद्धि यंत्र बताने जा रहा हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि जब भी कोई ऐसा वीडियो लाए तो अपडेट मिल सके सबसे पहले। दोस्तों, इस बार सरस्वती पूजा और गणतंत्र दिवस दोनों एक ही साथ पड़ रहा है। गणतंत्र दिवस और सरस्वती पूजा की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, इस बार दोनों 26 जनवरी को ही पड़ रहा है, दोनों एक साथ मनाइएगा गणतंत्र दिवस और सरस्वती पूजा। दोस्तों, सरस्वती जो ज्ञान और वाणी की देवी हैं, उनकी पूजा करने के लिए बसंत पंचमी का दिन निर्धारित किया गया है। इस दिन भक्त लोग पूरी श्रद्धा एवं विधि विधान से देवी सरस्वती की पूजा करती है। माँ सरस्वती की कृपा से ही व्यक्ति को ज्ञान, बुद्धि, विवेक के साथ विज्ञान, कला और संगीत में कौशल हासिल करने के लिए माँ से आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। यदि माँ सरस्वती की कृपा प्राप्त करनी है तो उन्हें खुश करना अनिवार्य है तथा उन्हें खुश करने के लिए पूजा करनी चाहिए। यंत्र को आप बसंत पंचमी के दिन यानी 26 जनवरी के दिन इस यंत्र को लिखते हैं तो आपको शिक्षा में जिनको मन नहीं लग रहा है, जिनको पढ़ने का दिल नहीं कर रहा है, उनको जल्दी याद नहीं हो रहा है, वो भूल जाते हैं, तो इस यंत्र को प्रयोग करके आप धारण कर सकते हैं। दोस्तों, शिक्षा विधि का प्रयोग ऐसे महिला बच्चे करें जिनको जीवन में बार बार शिक्षा का अवरोध पैदा कर देता है। वे पढ़ना चाहता है परंतु किन्हीं कारणों से बार बार शिक्षा से वंचित रह जाते हैं। उस व्यक्ति इस यंत्र को जरूर धारण करें। सरस्वती यंत्र का प्रयोग जरूर करें और इसके साथ मंत्र का प्रयोग करें और Saraswati Mantra एवं शारदा मंत्र का इसको प्रयोग करके आप सरस्वती का पसंद कर सकते हैं और इस यंत्र को सिद्ध करके आप गले में या बाजू पर धारण कर सकते हैं, जिसमें शिक्षा में उन्नति आएगी और शिक्षा में वृद्धि आएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों को।